महाराष्ट्र के विपक्षी पार्टियों के सभी नेता EVM के विरोध और बैलेट पेपर से चुनाव कराए जाने की मांग को लेकर शुक्रवार को एक मंच पर नजर आए। इन नेताओं ने EVM पर जनता का भरोसा नहीं होने के कारण बैलेट पेपर से चुनाव कराने की मांग की। विपक्ष के नेताओं ने अपनी मांग को लेकर 21 अगस्त को एक रैली भी निकालने की बात कही है। इस विरोध प्रदर्शन में कांग्रेस, एनसीपी, महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना, स्वाभिमानी शेतकरी संगठन सहित महाराष्ट्र के करीब सभी विपक्षी दलों के नेता एकजुट दिखे। विपक्ष की मांग है कि महाराष्ट्र में आगामी विधानसभा चुनाव बैलेट पेपर से कराया जाए। हाल ही में यूपी अध्यक्ष सोनिया गांधी और तृणमूल कांग्रेस के अध्यक्ष व पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी से मिलकर लौटे महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के प्रमुख Raj Thackray ने दावा किया कि ज्यादातर वोटरों को EVM पर भरोसा नहीं है। Raj Thackray ने EVM को लेकर बीजेपी शिवसेना पर भी हमला बोला। लोकसभा चुनाव के समय बीजेपी के खिलाफ राज्य भर में प्रचार करने वाले Raj Thackray पहली बार कांग्रेस के नेताओं के साथ मंच साझा करते हुए दिखे। एनसीपी पहले से ही एमएनएस को अपने गठबंधन में शामिल करने की बात कह रही है और उसके पक्ष में भी रही है। हालांकि एमएनएस को गठबंधन में शामिल करने पर कांग्रेस की ओर से अब तक कोई सीधा जवाब नहीं दिया गया है।